नमस्कार आप देख रहे हैं सबसे तेज नूज लोगों के लिए मसीहा बन कर उभरे अभिनेता सोनू सूध आए दिन सुर्क्यों में च्छाय रहते हैं कभी वो लोगों की मदद करके चर्चा में आ जाते हैं तो कभी अपने वहवार के कारण पिछले साल जब करोना ने भारत में दस्तक दीत तो सोनू सूध सडक पर उतर कर घर जाने वाले परिशान मजदूर और जरूरत मंदों की सहायता के लिए आ गया है इसके बाद करोना की दूसरी लहर में तो उनकी जनसेवा जारी रही सोनू सूध को आम जनता भगवान मानने लगी है और सेलेट्स भी उनकी तारीफ करते नहीं ठकते हैं उनकी जितनी तारीफ की जाए कम ही है बेट की कमी हो या फिर आक्सीजन की कमी किसी के घर सामान पहुचाना हो कहीं से कहीं ले जाना हो सोनू सूध मदद करने से पीछे नहीं हटते अब अब नेता ने सिविल सर्विसेज परिच्छा UPSC की तैयारी करने वाले छात्रों के लिए मुफ्त कोचिंग छात्रविती की घोश्रा की है सोनू सूध में आईस एक्जाम की तैयारी करने वाले छात्रों की मदद के लिए एक नई पहल संभवम शुरू की है सोनू की इसकी घोश्रा सुक्रवार को ट्वीट कर दी उन्होंने लिखा करनी है आईस की तैयारी हम लेंगे आपकी जिम्वेदारी संभवम के लांच की घोश्रा करते हुए काफी रोमांचित हूँ ये सूध चैरिटी फाउंडेशन और दिया दिल्ली की एक पहल है साथ ही अभिनेता ने इच्छुक अभियर्तियों से अपील किया किवे मुफ्त आयस कोचिंग स्कालर्शिप लेने के लिए क्या कर सकते हैं ट्वीटर पर उनकी पोस्ट के अनुसार स्कालर्शिप के अपलाई करने की आखरी तारीख 30 जून है जो लोग इस स्कॉलर्शिप के लिए चुक हैं वे फाउंडेशन की वेबसाइड www.soodcharityfoundation.org पर जाकर खुद को रेजिटर कर सकते हैं बता दें कि सोनुसूत के सराहनी कार्यों को देखते हुए उन्हें पद्म विवुसर से सम्भानित करने की मांग उठ पड़ी है दरसल केंदर सरकार ने नागरिकों से पद्म विवुसर सम्भान के लिए सुझाव मांगे थे तो ऐसे में उनके लिए बहुत खुसकबरी है जो पैसे के अभाव में आईस की तैयारी नहीं कर पा रहे हैं तो सोनु सूद दिलाएंगे उन्हें फ्री कोचिंग और आप बनिए आईस या आईपियस या फ्वेर और कुछ तो करिए ऐसे अपलाई ये वीडियो ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुँचे हमारे चैनल को आपने अभी तक नहीं स जरूर सब्सक्राइब करें